तो जान जाओ और समझ जाओ नहीं तो जिस दिन हम समझाने पर आगे न तो बहुत पस्ता होगे हसो मन बता दे रहे हसो मन तुम्हारी सकल मुझसे मिलती है तिसका क्या मतलब है गलत फायदा होगा तुम तो वीडियो को सूट करते समय आप एक चीज यह ध्यान दिजेगा कि जब आप वीडियो को सूट करेंगे तो उस समय आपका मुबाइल हिलना नहीं चाहिए जब तक आपकी वीडियो सूट नहीं हो जाती है तो आपका मुबाइल एक ही जगा पे रहना चाहिए तो पहले वाले रोल में आपको कुछ इस तरह से एक जगा एक्टिंग कर लेना है जैसे कि आपको कुछ इस तरह से एक्टिंग करना है कि आप दूसरे वाले को देख रहे हैं अब आप देख सकते हैं कि मेरा एक रोल सूट हो गया है अब दूसरा रोल हमको सूट करना है जब आपकी वीडियो कुछ इस तरह से सूट हो जाएगी तो आपको करना क्या है? कि इसमें से आपको कुछ फालतु पार्ट है, उसको कट कर देशने हैं. जैसे कि इसमें मैंने कुछ फादुग भी पार्ट कर लिये हैं, एक कुर्सी से उठके दूसरी कुर्सी पर जा रहा हूँ, तो आपको इसको कट करके निकाल देना है, तो मैं इसको कट करके निकाल देता हूँ, उसके बाद आगे क्या करना है आपको इसके बारे में मैं आपको बताता हूँ यहाँ से मेरी acting खतम होती है तो दूसरी acting यहाँ पर मेरी आ जाती है तो आप इस वाली वीडियो पर क्लिक करेंगे उसके बाद यहाँ थ्री डॉट पर क्लिक करेंगे आप duplicate edge layer पर click करेंगे तो इसका एक duplicate layer में तयार हो जाएगा आप ओके करेंगे उसके बाद इस उपर वाली वीडियो को आप delete कर देंगे इस layer वाली वीडियो पर click करके hold करके रखेंगे तो इसको आप खिसका के इस वीडियो के बराबर मिलेके चले आएंगे अब जैसे यह वीडियो हमारी इस वीडियो के उपर दिखाई दे रहा है तो आपको क्या करना है आप इस वीडियो पर click करेंगे उसके बाद यहाँ ट्रोपिंग वाले option पर जाएंगे इसको आप cut करके एकदम आधा कर लेंगे उसके बाद okay कर देंगे आप इस वीडियो पर click करेंगे उसके बाद इसको बढ़ा के आप screen के size में कर लेंगे जैसे कि अब आप देख सकते हैं कि इसमें जरासा भी नहीं लग रहा है कि इसमें दो वीडियो को एक में किया गया है इसलिए मैंने आपको बताया कि जब आप वीडियो को record करेंगे यानि कि वीडियो को suit करेंगे तो आपका camera बिल्कुल हिलना नहीं चाहिए आपको बस इसमें इतना ही करना है कि आपको इसमें सिर्फ dialogue को adjust करना है यानि कि इसमें कब dialogue बोला जाता है उसके बाद इस dialogue का दूसरे बारे role में कब reply किया जाता है इसी को आपको इसमें set कर देना है